Hello, welcome to my channel Vikas study material. आज हम देखेंगे CGL 2021 मेंस में आया हुआ एक क्वेश्चन जिसमें त्रिभुज की तीन भुजाएँ दी गई हुई हैं और हमें उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को हल करने के लिए हमें मानना पड़ेगा ए बराबर बी बराबर सी। तो मान लेते हैं ए बराबर बी बराबर सी बराबर वन। हमने इतना मान लिया। अब इन्हें हम त्रिभुज की तीन भुजाओं में रख देंगे। तो पहली पहली भुजा है हमारी A square plus B square equal to हो जाएगा one plus one equal to root two. हमारी दूसरी भुजा है four A square plus B square, ये हो जाएगी four plus one equal to five. हमारी तीसरी भुजा है A square plus four B square, तो ये भी हो जाएगी हमारी रूट फाइव। तो अब हमें इन भुजाओं को देखकर ज्ञात हो रहा है कि ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, तो समद्विबाहु त्रिभुज हम ड्रॉ कर लेंगे। अब हमने इसे मान लिया रूट फाइव, इसे मान लिया रूट फाइव और इस भुजा को मान लिया रूट टू। अब आपने एक थ्योरम पढ़ी होगी, समद्विबाहु त्रिभुज में जब शीर्ष से सामने वाली भुजा पर लंब डाला जाता है तो वह आधार को दो भागों में विभक्त कर देती है। तो वही हम कर लेते हैं। हमने बिंदु ए से सामने वाली भुजा पर एक लंब डाल लिया। अब ये अब ये भुजा BC को दो भागों में विभक्त कर देगी, तो ये हमने इसको लेट डी लेट कर लिया, तो ये भुजा हो जाएगी वन अपॉन रूट टू। अब हम इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे जिससे हमें बी डी प्राप्त हो जाएगी थ्री अपॉन रूट टू। और त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है वन अपॉन टू आधार गुणा ऊंचाई। अब हम अब हम इसमें वैल्यू रख देंगे, तो वन अपॉन टू हमारी पूरी आधार कितनी थी रूट टू, और पाइथागोरस थ्योरम से ऊंचाई निकल कर आई थी थ्री अपॉन रूट टू।
रूट टू से रूट टू कट गया, इक्वल टू आ गया थ्री अपॉन टू। अब हम ऑप्शन में ए और बी की वैल्यू रखेंगे, जिसके बाद हमें उत्तर प्राप्त हो जाएगा। अब थ्री अपॉन टू हमें किस ऑप्शन में प्राप्त होगा? ए और बी की वैल्यू जब रखेंगे तो पहले ऑप्शन में थ्री प्राप्त होगा, ए और बी की वैल्यू रखेंगे तो दूसरे ऑप्शन में थ्री अपॉन टू प्राप्त होगा, ये हो सकता है। और सी इसमें फोर आएगा और इसमें फाइव अपॉन टू आएगा, तो एक ही ऑप्शन ऐसा बचता है जिससे हमें उत्तर प्राप्त हो रहा है, जो कि ऑप्शन है बी। ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसी तरह का अब हम दूसरा क्वेश्चन देखेंगे। अब ये दूसरा क्वेश्चन है जिस जो कि सेम है, इसमें भी त्रिभुज के तीन भुजाएं दी गई हुई हैं और हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो उसी तरह हम मान लेंगे ए बराबर बी बराबर सी, तो हमने लेट कर लिया A equal to B equal to C equal to one. तो अब हमें अब हम इसे त्रिभुज के तीन भुजाओं में रख देंगे। तो पहली भुजा है nine A square plus seven B square. जब हम ए और बी की वैल्यू वन रखेंगे तो नौ सात हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा चार के बराबर। दूसरी भुजा में रखेंगे ये हो जाएगा नौ नौ A square plus six B square, ये निकल कर आ जाएगी रूट फिफ्टीन। तीसरी भुजा में जब वैल्यू रखेंगे, ये भुजा है six A square plus nine B square, इसमें जब वैल्यू रखेंगे तो ये भुजा आ जाएगी रूट फिफ्टीन। ये भी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, हमने एक समद्विबाहु त्रिभुज ड्रॉ कर लिया। इसे मान लिया रूट फिफ्टीन, इसे मान लिया रूट फिफ्टीन और इसे मान लिया फोर। अब हम सामने वाली भुजा से आधार पर जब लंब डालेंगे तो ये बीसी को दो भाग दो बराबर भागों में विभक्त कर देगी। अब हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो यहाँ से ए डी प्राप्त हो जाएगी, ए डी बराबर आ जाएगी रूट इलेवन। अब हमें सारी चीज़ें प्राप्त हो गई हैं। अब हम त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र लगा देंगे। एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। आधार कितनी थी? फोर थी और ऊंचाई निकल कर आई थी रूट इलेवन। अब काटेंगे इसे हम तो ये आ जाएगा दो रूट ग्यारह। अब हम ए और बी की वैल्यू रखने पर कहाँ पर हमें दो रूट ग्यारह प्राप्त होगा? तो एकमात्र ऐसा दो, दूसरा ही ऑप्शन है जिसमें हम वैल्यू रखेंगे ए और बी बराबर वन, तो दो रूट ग्यारह प्राप्त होगा। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा।
तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें। Thank you.